एचेससी की भरती पर हर सवाल का जवाब आपको दिखाएंगे एचेससी के चेर्मेन हिमत सिंग ने एक्सक्लोजिवली खबरी अभी तक से बातचीत की हमारी स्टेटर जी तेंदु चौधरी ने उनसे खास बातचीत की और सवाल पूछा कि कोट की वज़े से भरतियां तो न मुझे बेन्फिट इस तरीके से मिला है क्योंकि मेरा कोट का एक्सपेरियनस हरा है कोट के एक्सपेरियंस की वज़े से जो केसी से हमने उनको अच्छे से हैंडल कर लिया जो इस्यूज कर लिया उनको रिजोल्व करने की कॉसजिस की है कुछ लोग गए कौर्ट में किसी को रिलीफ भी मिला है लेकिन अल्टिमेटली हमारा जो प्रोसेस था वो कहीं पी डिरेल नहीं हुआ है टाइम टू टाइम हम लोग करें और कुछ कैंडिडेट्स ने तो सुप्रीम कोड को भी अप्रोच किया लेकिन रिलिफ कहीं पे भी नहीं मिला है उन लोगों क्योंकि हमने प्रोसेस के अकोडिंग लिए राज पर लो जो बाकी ज़स्वेंट से उनके फोलो करके हम एक्जाम की त्यारी करा है आपने हाल ही में हम देख रहे थे कुछ दिन पहले कुछ और परिक्षा यह पर कहें कि कुछ और अड़िजमेंट जारी की है उसके बारे में हम चाहेंगे कि तमाम अभ्यरतियों को दर्शकों को पता चले आप बता जी हमने अभी लास्ट जो एड़ोटीजमेंट की है वो जो एड़ोटीजमेंट की है तो रूटीन में जो एक कलेंडर टाइप हमने कोसिस करी है बनाने की तो उस कलेंडर में वो हुआ है तो उसमें हमने लास्ट जे अभी कुछ आइधिंक 16 को या 15 को हम लोग ने उसको वो किया और प्रोसेस है एक कंप्लिट एग्जाम का सेडूल है सबका एड़र्टीज्मेंट कंप्लिट ओ चुकी है एक्जाम जो अभी तक सडूल हुए थे वो उसी तरीके से एक्जाम चल रहे है गुरुप बन का एक्जाम हो चुका है गूपटू का हुआ है कल 56 का हुआ है आज 57 का हुआ है नेक्स्ट में 25 को हमारा पुलिस का एक्जाम है जो बिल्कुल सेडूल है हमारा पुरे हमने पी आर्टी के पद निकाले प्राइमरी टीचर्स के तो वह भी है वह दस-12 साल से कुछ ऐसा था कि लास्ट ताइम रिक्रूट्मेंट नहीं हुआ था अभी पी आर्टी का भी हमने क यह तो नंबर है इसका नंबर 4,000 पुलिस कोंस्टेबल का है वन थाउजन पुलिस का फीमेल का है कुछ गुडसवार का है यह एसे से बाइफरकेशन इनका और यह एसपी का मिला के 6100 का एड़ोटीजमेंट है तो लास्ट एड़ोटीजमेंट है उस 6100 का है अब भर्तिया को कंसिडर कर रहे हैं जो लिटीगेशन में उनके सीज को रव्यू कर रहे हैं उसकी स्पेशल टीम बनाई है और वो रव्यू कर रही है जैसे ही चीजें रिपोर्ट आती है उसके नेक्स टेप पर जाएंगे अभी तक आपने कितनी जो भर्तियां है आप तरवा चुकिए जब से आपने कार्यकाल समाला है आपके कमीशन में क्या कर देखेंगाने 1000 कि जो को तरव यह लगों की जोइनिंग हो चुकित है इस नहीं कमीशन के साथ तो तो मेरे एकल से उसको ना जोड़े है हमारा कमीशन है कमीशन ने नए कमीशन ने बारा हजार की जोईनी अभी तक करवा दी जो दो महीने के टाइम में और मुझे असा लगता है कि काफी अच्छा नंबर है विदिन टू मंथ हम बारा हजार करा पाए और उसके बाद लिटिगेशन भी था चीज़ें थी सुप्रीम है अप्रोक्सिमेट 45,000 के आसपास का भी जो नंबर है वो एड़ोटाइज हो चुकी है अलग अलग नंबर पर जैसे आज जो कैंडिडेट्स है 56 और 57 में इसमें 16,000 पोस्त है पुलिस का है जो एक्जाम होना है 25 का वो 6,000 पोस्त है तो ऐसा जो नंबर है वो 40 45,000 के आसपा सब्सक्राइब करें जैसे प्रोसेस आएगा कारण भी है अभी तक जो देखा भी कि हम परिक्षा तो दे देते हैं लेकिन फिर वो कहीं कोई जो है लीक का मामला आगया कुछ ऐसी चीजा अभी जिसनी कोट में हुआ है अभी तक जो चीजे होई दो महीने में तो दो महीने म मुझे नहीं लगता कोई आप एक केसा अससा बता पाएंगे जिसमें हमारे किसी कोट ने हमें कुछ ऐसी चीज करिए जिससे हमारा प्रोसेस जो स्लेक्शन प्रोसेस सब्सक्राइब हो एक विजज्जमेंट नहीं है कोई भी नहीं है तो हम बिल्कुल अब ट्रैक पे हैं औ उसके कोडिंग कर रहे हैं जैसे जैसे आएंगे कल हमने एक्जाम लिया बारा बज़े एक्जाम खतम हो और अगर एक्स्टाम की बात करें तो 12-35 तक सभी एक्जाम खतम हो गया साम को 600 को हमारा आंसर की था साइट पर इस से जादा कमिशन की स्पीड नहीं हो सथा तो हम पर इक्षा हो रही है उनका रिजल्ट कब तक समझें बड़ा जल्दी करेंगे और उसमें देख पाएंगे में क्या-क्या चीजें अपली के बला किन चीजों कर सकते हैं किन जो कम नहीं कर सकते मोडल ओफ कॉड़ ओफ कंड़क्ट को ध्यान में रखते हुए सारी चीजें क्या जो आगे भर्तियों को लेकर के जो पूरी विजो प्रिक्रिया है क्योंकि अब भर्तियों के मनमें बोडल कोड़ ओफ कंड़क्ट का सवाल आ जाएगा तो क्या यह मान करके चलें कि इन तमाम चीजों से निकल करके आप तक जोइनिंग करवा देंगे हैं हमने अभी त लेटर भी आप लोगोंने मीडिया में भी सर्कुलेट हुआ है कुछ लोग यूट्यूबर्स जिनको कई बार कोड की जज्जमेंट का उतना नौलीज नहीं होता वो कुछ इस टाइब का भ्रम फैला देते हैं उनको भी हमने आगा किया कि आप ऐसा ना करें और एक प्रुस ता ठीक ने रहे